Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. आज हम इस लेक्चर वीडियो में देखेंगे कि I T R two file कैसे करते हैं। देखिए, आपको पता होना चाहिए कि I T R two का मेन जो है ऑब्जेक्टिव क्या होता है। जैसे देखिए, लास्ट जो मेरा जो वीडियो लेक्चर था उसमें मैंने बताया था कि पोर्टल पे जो है मेनली जो है I T R one, two, three and four given होते हैं। एंड सबका देखिए अपना अपना एक पर्पस होता है, यानी कि हर I T R form जो है अपना एक पर्पस लेके आती है। तो पहले आपको पता होना चाहिए कि आपकी सेल या आपकी जो इनकम है वो किस हेड से आती है और फिर उसके अकॉर्डिंगली आपको जो है I T R form भरना पड़ना है, यानी कि आपको किस टाइप का आपको I T R भरना है। I T R to के बारे में अगर मेन देखा जाए, जो मेन कंपोनेंट है वो है Capital Gain. जैसे देखिए, अगर कोई सैलरी इनकम पर्सन है और अगर वो साइड बाय साइड कहीं पर वो इन्वेस्ट करता है, जो कि आजकल करते ही हैं, अब चाहे वो इक्विटी शेयर्स में हो या इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड्स हो, ठीक है, इवन कोई अगर डेट म्यूचुअल फंड्स भी हो, तो अगर उसमें अगर कोई Capital Gain अराइज होता है तो उसको हम I T R to में किस तरह शो करना है वो आप हम आपको दिखाएंगे। तो देखिए, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि I T R two file करना कभी-कभी बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ पर मैं हर छोटे से छोटी बात डिस्कस करूँगा और उसके बाद आप इसको आप आराम से आप फाइल कर सकते हो। तो देखिए, ये मैंने एक ऑफलाइन मोड मैंने एक जो है यूटिलिटी डाउनलोड डाउनलोड किया हुआ है। आप अगर इसको ऑनलाइन भी करोगे तो ये सेम डैशबोर्ड वही सेम, सेम शो करेगा। तो आपको देखिए यहाँ पर कुछ नहीं करना, बस सेलेक्ट करना है आपको I T R two, proceed with I T R two, let's get started. आप अगर आपकी taxable income basic exemption limit यानी कि टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से अगर एक्सीड कर रही है तो आप इसको सेलेक्ट करोगे एंड then continue. इसके बाद आपको इस तरह का डैशबोर्ड नज़र आएगा। मेन ये I T R to का ये डैशबोर्ड है। ये पहले आपसे पूछा कि आपकी जनरल इन्फॉर्मेशन कहाँ कहाँ से आ रही है। एक तो पार्ट है जनरल इन्फॉर्मेशन जो कि एक नॉर्मली जो इंडिविजुअल है उसकी होती है, एक वो जो कि शेड्यूल किया जाता है govern by the Portuguese civil code, तो ये आपको, ये आपके लिए नहीं है, तो इसको आप हमेशा डिसेबल रखना। इसके बाद आते हैं हम इनकम, यानी कि आपको सेलेक्ट करना है कि आपकी, आपकी जो इनकम है वो मेजरली कौन कौन से हेड्स आ रही है। जैसे देखिए सैलरी ठीक है सर, तो सैलरी भी करेंगे। अगर मान लीजिए अगर आपकी हाउस प्रॉपर्टी इनसे इनकम अराइज हो रही है तो आप इसको टिक कर सकते हो, कोई रेंट इनकम है अराइज हो रही हो, या अगर आप, अ, हाउस प्रॉपर्टी अगर आप इंटरेस्ट, इंटरेस्ट पे कर रहे हो तो वो भी आप यहाँ पर आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो। आज हमारा जो मेन कंपोनेंट है वो है शेड्यूल Capital Gain, तो इसको हम टिक कर देंगे। शेड्यूल वन वन टू ये basically long term Capital Gain के लिए होता है, तो इसको भी हम टिक कर रखेंगे। इसके बाद आपका वन फाइव ए डी ये हमारे लिए नहीं है तो चलो मैं दिखा भी दूँगा उसमें होता क्या है, तो इसको हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं। फिर है अदर सोर्सेज में हमारी कोई स्पेशल इनकम इंटरेस्ट डिविडेंड अगर है तो वो भी शो करेंगे। पेरेंट्स इनकम नहीं है तो उसको नहीं करेंगे। Schedule of special income special rate से है, जैसे देखिए लॉटरी है, इवन अगर मान लीजिए Capital Gain अराइज हो रहा है और वो अगर शॉर्ट टर्म निकला तो शॉर्ट टर्म पे जो Capital Gain अराइज होता है इक्विटी और म्यूचुअल फंड्स पे या फिर इक्विटी शेयर्स पे, वो फिफ्टीन परसेंट होता है। तो जिस इनकम पे अगर स्लैब रेट जो है वो फिक्स है, से अगर मान लीजिए फिफ्टीन परसेंट है, जैसे फिफ्टीन परसेंट हमारा है शॉर्ट टर्म Capital Gain पे, फिर आता है लॉन्ग टर्म Capital Gain, तो उस पर किसी किसी पे टेन परसेंट है, किसी किसी पे ट्वेंटी परसेंट है। यानी जहाँ पर अगर आपका टैक्स रेट अगर फिक्स है तो उसको बोलते हैं स्पेशल इनकम, यानी कुछ स्पेशल इनकम है जिस पे टैक्स रेट गवर्नमेंट ने फिक्स किए हुए हैं। लेकिन कुछ इनकम ऐसी है जिस पे गवर्नमेंट ने फिक्स नहीं किया, उसके लिए स्लैब बनाई हुई है। जैसे देखिए सैलरी, सैलरी पे कभी भी कोई भी जो है आपका फिक्स रेट नहीं लगता, वो देखता है कि आप जो है कौन से स्लैब रेट में आते हो और उसके अकॉर्डिंग आपका जो है टैक्स रेट जो है आपका कैलकुलेट होता है, राइट। तो ये डिफरेंस है आपका special income and the normal income. फिर है शेड्यूल इनका एग्जेम्प्ट इनकम, अगर आपकी कोई एग्जेम्प्ट इनकम है, मान लीजिए एग्रीकल्चर इनकम है कुछ है, तो आप इसको कर सकते हो, अदरवाइज हम इसको डिसेबल रखेंगे। और भी कॉमेंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो हम इसको हम as it is as it is रहने देंगे। इसके बाद आता है डिडक्शन, है कि आप जो है कौन से डिडक्शन जो है क्लेम करना चाह रहे हो। अगर मान लीजिए अगर आपने कोई डोनेशन की है तो आप इसको टिक कर सकते हो। तो ये सब हमारे मतलब का नहीं है। ए टी डी मेडिक्लेम अगर आप पे करो तो उसको आप टिक कर सकते हो। उसके बाद chapter under section six A में जैसे कि लाइफ इंश्योरेंस है, बच्चों की ट्यूशन फीस है, ठीक है। अगर इस तरह की कोई अगर आपने खर्चा किया हुआ है तो यहाँ पर जो आप eighty C, eighty C C D के अंडर जो आप सब कुछ यहाँ पर आप क्लेम कर सकते हो। बस अब आपको क्या करना है, इसमें आपको बस ज़्यादा कंटिन्यू करना है, again continue, skip the questions. तो पहले देखिए आपसे पूछा that is related to the general information की आप जो यहाँ पर जनरल इन्फॉर्मेशन को आप इसको अपने इसको आप फिल करो। देखिए जनरल इन्फॉर्मेशन आने के बाद आपको अपना जो है मेनली जो है चेक करना है फाइलिंग स्टेटस कि क्या वो सही है या नहीं है। तो फाइलिंग स्टेटस यानी कि आप ऑन और बिफोर ड्यू डेट, ये आपका हमेशा ये जो टिक होना चाहिए आपका, इस पर टिक होना चाहिए आपका। इसके बाद जो है ये आप जो है न्यू रिजाइम पर नहीं जा रहे तो उसको नो करना है। इसके बाद आपका रेजिडेंशियल स्टेटस क्या है, जैसे आपका रेजिडेंट है और कंडीशन बतानी है तो आपको सेलेक्ट करना है सेकंड। सेकंड इसलिए क्योंकि आप मान लीजिए अगर आप इंडिया में जो है लास्ट जो है अगर चार साल में, चार साल में अगर तीन सौ पैंसठ दिन आप लगातार रह रहे हो, ठीक है, तो कुछ कंडीशन होती है, तो आप मान लीजिए मोर और लेस आपको सेलेक्ट करना, ओके। Then डायरेक्टरशिप हो तो येस करना, अदरवाइज को नो करना। अगर आपने कोई अनलिस्टेड शेयर अगर होल्ड की हुई तो येस करना, अदरवाइज नो कर देना। तो इन केस में यहाँ पर नो है तो यहाँ पर हमें इसको नो कर इसको सेव करना है, right. And then bank details आप चेक करके उसको आपको कंफर्म करना है। सो देखिए यहाँ पर जो है अब ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखिए कंफर्म हो चुकी है। Now moving to the income के बाद आते हैं, पहले बात करते हैं सैलरी की। देखिए I T R to में जो सैलरी जो है आपसे बहुत अलग तरीके से पूछता है, क्योंकि जो I T R one में होता है इसमें आपको I T R one में सब कुछ डेटा एक तो प्रीफिल्ड होता है, क्योंकि वो जो है आपका फॉर्म सिक्सटीन से लिंक्ड होता है। वैसे तो I T R to भी जो फॉर्म सिक्सटीन से लिंक्ड होता है, लेकिन यहाँ पर जो है ग्रो सैलरी का आपसे कंपोनेंट मांगता है, यानी कि ब्रेकअप होता है, यानी कि आपके ओवरऑल सैलरी में क्या क्या इंक्लूड है। जैसे बेसिक सैलरी हो गया आपका, डिनर अलाउंस हो गया, ट्रांसपोर्ट अलाउंस हो गया, कन्वेंस अलाउंस हो गया आपका, कोई रिमोट अलाउंस हो गया, कोई ग्रेचुटी मिला है, कोई लीव इनकैशमेंट मिला है, किसी भी तरह का कोई अलाउंस या परक्विजिट आपको मिला है तो पूरा आपको इसका ब्रेकअप देना होगा, राइट। तो यहाँ पर मैं one by one information provide करूँगा। तो देखिए आपको सिंपली बस यहाँ पर ऐड ग्रोस सैलरी यहाँ पर करना है, ऐड अनदर। तो यहाँ पर आपको जो है अपना name of the employer, ten of the employer यहाँ पर जो है फिल करना है आपको, ऑल राइट। तो यहाँ पर मैं है जो है मान लीजिए कुछ भी अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ, like suppose school, ten of the employer, मान लीजिए मैंने कुछ भी यहाँ पर लिख दिया just on random basis. Name of the employer मैंने कुछ भी लिख दिया random on random basis. Address of the employee, ठीक है, मैंने कुछ भी लिख दिया। टाउन सिटी जैसे सपोज लिख दिया न्यू दिल्ली, सेलेक्ट स्टेट कर लिया सपोज दिल्ली। पिन कोड मैंने रैंडम मिला suppose zero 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 five. Then name name of the employer जैसे मैंने टिक कर दिया सपोज अदर्स में, राइट। इसके बाद आपको वन बाय वन आपको जो है अपना सैलरी का कंपोनेंट देखिए। जैसे देखिए आपका सैलरी का कंपोनेंट ये है, मान लीजिए ये इस पर्सन का यहाँ पर ये है, जैसे बेसिक है five lakh twenty two thousand eight hundred nine. तो क्या करना है आपको, बस यहाँ पर करना है सेलेक्ट बेसिक सैलरी और यहाँ टाइप करना है आपको five twenty two eight zero nine. Then यहाँ पर देखिए आप एक्सेल शीट में सैलरी के बाद क्या आपका बेसिक के बाद क्या है एच आर ए, तो यहाँ पर आप ऐड अनदर पर जाइए, यहाँ पर सेलेक्ट करना आपको house rent allowance. House rent allowance देखिए अमाउंट कितना है two lakh twenty three thousand three sixty five, two lakh twenty three thousand three sixty five यहाँ करना है। इसके बाद नेक्स्ट आपका क्या है, that is called car allowance one lakh fifty nine thousand. तो ऐड पे जाना है, सिलेक्ट करना है। इसके बाद देखिए अगर आपका कार अलाउंस अगर आपको दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ तो आपको करना है अदर अलाउंस में जाना है और अमाउंट लिखना है आपको one lakh fifty nine thousand, that's it.
ठीक है। इसके बाद देखिए क्या गिवन आपको, स्पेशल अलाउंस, स्पेशल अलाउंस कितना है fifty four thousand six twenty two, तो ऐड अनदर पे जाना है। इसके बाद आप यहाँ पर स्पेशल अलाउंस में तो नहीं होता तो आप यहाँ पर अदर्स में भी लिख सकते हो, यहाँ पर लिख सकते हो आप, यहाँ पर क्या मिला आपको स्पेशल अलाउंस, ये आप लिख सकते हो। Amounting rupees that is fifty four thousand six twenty two, ये आपका अमाउंट हो गया। स्पेशल सैलरी के बाद बोनस मिला है bonus that is three lakh thirty eight thousand nine fifty two, तो ऐड अदर पे जाना है। बोनस पे देखिए यहाँ पर लिस्ट पे नहीं होता तो लास्ट आपको करना है अदर्स और फिर टाइप करना है आपको डिस्क्रिप्शन देना है आपको बोनस और फिर अमाउंट यहाँ पे आपको लिखना है। बोनस का अमाउंट है three lakh thirty eight thousand nine fifty two, three lakh thirty eight thousand nine fifty two. इसके बाद नेक्स्ट कंपोनेंट आपका that is called compensatory allowance and remote allowance, तो यहाँ पर भी कर सकते हो ऐड अनदर करके। लास्ट ऑप्शन कीजिए यहाँ पर क्योंकि लिस्ट में ऑप्शन नहीं होता तो अदर्स में कर सकते हो आप, जैसे लिख सकते हो यहाँ पर आप कंपेंसेटरी अलाउंस अमाउंटिंग रुपीज़, यहाँ पर आप उसको कॉपी भी कर सकते हो। ऐड अनदर, लास्ट ऑप्शन करना आपको अदर्स। रिमोट अलाउंस है one lakh fifteen thousand eight twenty one, तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हो आप रिमोट अलाउंस, ये लिख सकते हो। इसके बाद देखिए और क्या क्या मिला है इनको, जो यहाँ पर ग्रेचुटी भी मिला हुआ है इसलिए एग्जाम्प्ट है, तो ग्रेचुटी जो अमाउंट मिला है that is this amount, so gratuity में लिखेंगे ऐड अनदर, यहाँ पर ग्रेचुटी लिस्ट में है, यहाँ पर ग्रेचुटी लिस्ट में देखिए ये रहा, सेलेक्ट करना है और अमाउंट यहाँ पर पेस्ट करना है, दैट्स इट। इसके बाद लीव इनकैशमेंट मिला है इनको। आई टी I to में जो है ये पूरे के पूरे डिटेल मांगता है कि सब आपका पूरा सैलरी का कंपोनेंट क्या है, तो आपको बहुत ध्यान से फिल करना है आपको। लीव इनकैशमेंट आपको दिया हुआ है amounting rupees eleven thousand nine hundred and seven, that's it, ये हो गया आपका। अब इसके बाद आपको देखिए नीचे देखिए परकेज पूछ रहा है तो कुछ नहीं है तो कुछ फाइल नहीं करना आपको, अगर आपको नहीं मिल रहा तो इसको भी कुछ नहीं फिल करना, आपको सीधा आपको करना ऐड, ठीक है। यहाँ पर कि टेन देखिए गलत दिखा रहा है क्योंकि मैंने रैंडम बेसिस पे करना है मैंने आपको, देखिए अब आपको यहाँ पर देखिए किस तरह से देखिए यहाँ पर जब आपने इसको ऐड किया तो पूरा सैलरी यहाँ पर कंपोनेंट दिखा रहा है, basic salary, house and allowance, others भी दिखा रहा है, सब कुछ है, तो यहाँ पर सब कुछ दिखा रहा है। तो टोटल अमाउंट आपका आ गया that is fifty lakh four thousand four twenty eighty six. इसके बाद अगर मान लीजिए कोई एग्जाम्पशन आपको लेनी है तो आप यहाँ पर एग्जाम्पशन ले सकते हो। जैसे देखिए इस जैसे पर्सन की एग्जाम्पशन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है, दैट इज़ ग्रेचुटी अमाउंट है, तो यहाँ पर देखिए ग्रेचुटी को यहाँ पर इजीली ले सकते हैं। यहाँ पर आपको ऐड अनदर पे जाना है, अलाउंसेस पे जाना है, ग्रेचुटी, और आपको यहाँ पर अमाउंट ऐड करके उसको ऐड करना है। तो देखिए ऐसे देख सकते हो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए एग्जाम्पशन हो गया। इसके बाद मान लीजिए अगर आपको कोई और एग्जाम्पशन ऐड करनी है तो सिंपली अगेन इस पर क्लिक करना है आपको, ऐड अनदर पे करना है। अब जैसे कि इस पर्सन की देखिए लीव इनकैशमेंट भी है, तो लीव इनकैशमेंट है nine eleven thousand nine hundred and seven, तो वो भी कर सकते हैं। ये आ गया earned leave encashment eleven thousand nine hundred and seven add कर देंगे। इसके बाद इस पर्सन ने देखिए यहाँ पर एच आर ए भी क्लेम कर रहा है दिस मच अमाउंट, तो इसको भी यहाँ पर हम आराम से यहाँ पर देखो लिख सकते हैं। इस पर टिक करना है आपको, क्लिक करना है, ऐड अनदर, सेलेक्ट पे करना है आपको हाउस एंड अलाउंस, ऐड। इसके बाद इस पर्सन का यहाँ पर देखिए car allowance twenty one thousand six hundred ये भी है, क्योंकि कोई कार अलाउंस मिल रहा है तो कुछ अमाउंट एग्जाम्पशन भी होता है। वैसे अगर आप मेरे वीडियो लेक्चर देख सकते हो कि एग्जाम्पशन कैसे मिलती है किसी भी कार अलाउंस की। वैसे तो अगर मान लीजिए बोलती है एटीन हंड्रेड पर मंथ के हिसाब से, अगर उसकी कुछ कंडीशन होती है काफ़ी सारी तो उसको आप इस तरह से कर सकते हो। तो ऐड अनदर करके अलाउंस में अगर मान लीजिए नहीं है तो एनी अदर लिख के यहाँ पर आप कंपोनेंट लिख सकते हो कार अलाउंसेस, और आप अमाउंट यहाँ पर लिख सकते हो sorry twenty one thousand six hundred add. तो देखिए अब आपकी यहाँ पर जो है नेट सैलरी I that is ten lakh sixty thousand two twenty six. इसको आपको कंफर्म करना है। कंफर्म देखिए करने के बाद आपकी जनरल इन्फॉर्मेशन होगी, सैलरी होगी। अब मेन जो आपका जो कंपोनेंट पार्ट है that is called capital gain, इसको भी देख लेते हैं कैसे करना है।
देखिए इस तरह का CAPITAL GAIN चार्ट है, यानी कि आपको देखिए कैपिटल कौन कौन सी एसेट जो है जिस पर आपको CAPITAL GAIN अराइज होता है। जैसे फर्स्ट आपका लैंड और बिल्डिंग है, इसके बाद आपका देखिए यहाँ पर इक्विटी शेयर और unit of equity oriented mutual funds, ये आपका मेनली आपका one five, uh, triple one A है, यानी कि short term CAPITAL GAIN। Short term CAPITAL GAIN किसे कहते हैं, यानी कि वो अगर आपने कोई शेयर्स या म्यूचुअल फंड्स अगर आपने एक साल के अंदर अंदर उसको खरीदे और बेचे भी हैं, यानी कि पहले तो परचेज करे उसके बाद आपने एक साल के अंदर उसको बेच दिया, तो अगर जो भी उस पर कोई CAPITAL GAIN या लॉस भी होता है तो वो शॉर्ट टर्म माना जाता है। ऐसे ही आता है आपका वन वन टू ए, ये बेसिकली लॉन्ग टर्म होता है, या तो लॉन्ग टर्म आपका गेन होगा या लॉन्ग टर्म आपका लॉस होगा, यानी कि अगर आपने कोई शेयर्स या म्यूचुअल फंड आपने एक साल के बाद उसको बेचे हैं। इसके बाद मान लीजिए अगर आपने कोई अगर, अ, जैसे बॉन्ड्स परचेस करे हैं, ठीक है, तो उसको आप कर सकते हो। अच्छा, ये जो बॉन्ड्स परचेस है वो किसके लिए, दैट इज़ मेनली जैसे अगर आप, अ, जैसे म्यूचुअल फंड से अगर आप डिबेंचर परचेस कर सक-, करते हो तो यहाँ पर वो अराइज हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पर हम मेनली हम जो कर रहे हैं दैट इज़ अगर हम देखें इस पर्सन की, यहाँ पर देखिए CAPITAL GAIN रिपोर्ट, ये जैसे मान लीजिए अगर आप कहीं इन्वेस्ट कर रहे हो म्यूचुअल फंड्स में ही है या फिर इक्विटी शेयर्स में, तो आपको क्या होता है कि जिस ऐप एप्लीकेशन के थ्रू, आजकल देखिए फिनटेक का ज़माना है, तो आजकल देखिए विद इन सेकेंड आपको सारी रिपोर्ट मिल जाती है। तो यहाँ पर जैसे ये, ये ग्रो की रिपोर्ट है, ऐसे ही आपको जो अगर आप मान लीजिए ज़ीरोधा है तो उसमें भी आपको ये रिपोर्ट मिल जाएगी। वहाँ पर आपको पी एंड एल स्टेटमेंट आके आपको, आपको जब प्रीवियस ईयर सेलेक्ट करके आपको इस तरह की आपको समरी मिल जाएगी। तो देखिए जैसे इस पर्सन ने शॉर्ट टर्म में कुछ जो है CAPITAL GAIN जो है अराइज हुआ है eleven thousand nine seventy two, और यहाँ पर पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि टोटल बाय अमाउंट वो है ये और टोटल सेल अमाउंट ये है ये। इसके बाद जैसे लॉन्ग टर्म में कुछ भी नहीं किया, इंटरडे में भी कुछ नहीं किया। इंटरडे के लिए यहाँ पर मैं अलग से वीडियो लेक्चर बनाऊंगा। जब इंटरडे अगर मान लीजिए आप करते हो तो वो एक स्पेकुलेटिव, स्पेकुलेटिव बिजनेस में माना जाता है और उसके लिए हम आई टी आर थ्री हम फाइल करते हैं, नो, ना कि आई टी आर टू, ठीक है। तो अभी हम आई टी आर टू कर रहे हैं तो इसमें हम सिर्फ शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म अगर होता है तो करेंगे। तो इस केस में अगर सिर्फ सिर्फ शॉर्ट टर्म है तो हम शॉर्ट टर्म में करेंगे। पहले देखते हैं कि अमाउंट आया कैसे, कि ये शॉर्ट टर्म CAPITAL GAIN कैसा आया। देख सकते हैं buy amount is less than the selling amount, so that means यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर कुछ ना कुछ गेन आ रहा है, तो डिफरेंस है। आप यहाँ पर देखो देख सकते हैं, देखिए सेल अमाउंट आप अगर आपको मान लीजिए गिवन नहीं है तो आप उसको कैलकुलेट भी कर सकते हो। कैसे करना है आपको, देखिए शॉर्ट टर्म में जाना है, यहाँ पर बाय अमाउंट है, इनको सेलेक्ट करके कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एंटर या ड्रॉप डाउन बटन। तो देखिए टोटल अमाउंट कितना आ रहा है, सबमिशन कितना आ रहा है, two lakh twenty nine thousand eight sixty five. अब ये देखिए कि आपका यहाँ पर सेलिंग अमाउंट यहाँ पर मैच करेगा।
ये देखिए two lakh twenty nine thousand eight sixty, देखिए ये मैच कर रहा है। ऐसे आपको बाय अमाउंट और सेल अमाउंट दोनों का आपको करना है और दोनों का डिफरेंस यहाँ पर या तो Capital Gain होगा तो लॉस होगा। अब देखते हैं इसको हम जो है अपने I T two में कैसे कर लेके जाएंगे। तो इस केस में देखिए यहाँ पर शॉर्ट टर्म है, तो यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहा हूँ, ट्रिपल वन ए। मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कैसे करना है। ऑल दो अमाउंट हम कुछ भी यहाँ पर रैंडमली लिख देते हैं, कंटिन्यू। तो इस तरह का आपको शीट नजर आएगी। लैंड बिल्डिंग में आपको नहीं है, तो यहाँ पहले आपको इस पर टिक करना है, यानी कि शॉर्ट टर्म Capital Gain. इस पर क्लिक करने के बाद ऐड डिटेल्स सेलेक्ट करना आपको ट्रिपल वन ए। पहले देखिए आपसे क्या पूछ रहा है, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। इसका मतलब क्या है कि आपने जितने भी सेल अमाउंट है वो लिखना आपको। देखिए सेल अमाउंट कितना है आपका, that is this much amount, ये सेल अमाउंट है। तो इसको कॉपी कर लेते हैं एंड सिंपली इसको पेस्ट कर लेंगे, राइट। फिर आपने लिखा है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, कितने में आपने इसको ख़रीदा था। अगेन बाय अमाउंट है, इसको कॉपी करेंगे और इसको हम पेस्ट कर लेंगे। देखिए आपको कुछ भी कैलकुलेट नहीं करना, आपको सारे रिपोर्ट जो है आपको कोई भी किसी भी किसी भी पोर्टल के थ्रू आपको ईजिली मिल जाएगी। तो देखिए डिफरेंस आ गया, देखिए eleven thousand nine seventy three short term capital gain आ रहा है और देखिए यहाँ पर भी वही अमाउंट आ रहा है। तो देखिए मैं अमाउंट मैच हो रहा है, तो सिर्फ that means everything is fine. तो सिंपली गो टू ऐड। अब देखिए यहाँ पर आपके यहाँ पर जो यहाँ पर फिगर जो है रिफ्लेक्ट होने शुरू हो जाएगी। ये देखिए eleven thousand nine seventy three. In case अगर आपका देखिए लॉन्ग टर्म में होता है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, ऐड डिटेल्स, यहाँ पर जाना है व्यू शेड्यूल वन वन टू ए। अगर मान लीजिए वैसे तो देखिए आप इसको अब अपनी जो एक्सेल फाइल है इसको कर सकते हो, बट ये काफ़ी डिफिकल्ट है, तो इसमें आपको करना है बस सिंपली आप ऐड करो ऐड डिटेल्स। फिर पूछ रहा है कि आपने शेयर या म्यूचुअल फंड्स आपने क्या 2018 या 18 से गए हैं, मान लीजिए बाद में की हैं, तो आपको क्या करना है, बस आपको सिंपली जो है कॉस्ट ऑफ जितने में ख़रीदा और जितने में इसको बेचा वो करना है, उसको ऐड करना है, that's it, और कुछ भी नहीं करना आपको। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं कुछ भी फिगर लिख दूँ, सपोज दिस मच अमाउंट इतने में ख़रीदा और मान लीजिए मैंने इसको इतने में बेच दिया, तो इसको जो डिफरेंस है वो अपना ऑटोमेटिकली इसको वो कैलकुलेट कर लेगा, आपको कुछ भी नहीं करना। अच्छा यहाँ पे पूछ रहा है कि आपने कोई खर्चा किया था, जैसे मान लीजिए आप अपने उस वेबसाइट में देख सकते हो कि अगर आपने इसको बेचते या खरीदते टाइम कुछ अगर इस पर कोई खर्चा किया हो तो लिख सकते हो। मान लीजिए इनकेस मेरा ज़ीरो, तो यहाँ पर मैं ज़ीरो लिख रहा हूँ। बस इसको कंफर्म करने के बाद देखिए यहाँ पर आपका short term capital gain and long term capital gain दोनों ही डिफरेंट हो जाए। कंफर्म।
देखिए ये सब कंफर्म हो गया। अब आते हैं हम अदर सोर्सेज में। तो देखिए आपका सैलरी हो गया, Capital Gain हो गया। अब हम अदर सोर्सेज पे आ गए हैं। अदर सोर्सेज मान मेनली आपकी जो इनकम होती है वो है आपकी इंटरेस्ट ऑन लोन हो गया का, सॉरी इंटरेस्ट आपका सेविंग बैंक अकाउंट के थ्रू अगर आपको कुछ अराइज हो रहा है, ठीक है, या एफडी आपने किया है तो वो आप, आप यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आप इसको क्या करना है, एड डिटेल्स इनकम लिखना है। जैसे मान लीजिए कोई डिविडेंड अराइज हो रहा है या इंटरेस्ट हो रहा है तो लिख सकते हो। मान लीजिए कोई इंटरेस्ट है, फिर पूछ रहा है कौन सा इंटरेस्ट है, मान लीजिए मैं लिख दिया अमाउंट ये इस पर्सन का रहा है नाइन दिस मच अमाउंट जो है इंटरेस्ट आ रहा है और कुछ नहीं हो रहा, तो यहाँ पर मैंने सिंपली इसको ऐड कर दिया, दैट्स इट. तो देख सकते हो अब ये अमाउंट यहाँ पर देखिए रिफ्लेक्ट हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर मान लीजिए कोई आपकी स्पेशल इनकम है जैसे लॉटरी वगैरह है तो वो भी आप लिख सकते हो। इन इसके केस में कुछ नहीं है तो जस्ट आपको सिंपली कंफर्म करना है। अब कंफर्म करने के बाद देखिए अब आपका जनरल इन्फॉर्मेशन, सैलरी हो गया, Capital Gain हो गया, सब हो गया आपका। इस पर भी आपको वन बाय वन के क्लिक करके आपको इन्फॉर्मेशन चेक करनी है क्या वो सही है या गलत है। तो देखिए सैलरी से ये अमाउंट आया था आपका, शॉर्ट टर्म Capital Gain आपका ये आया था जो कि फिफ्टीन परसेंट रेट से वो टैक्सेबल होगा। इसके बाद लॉन्ग टर्म Capital Gain इतना अमाउंट है। अच्छा अगर इसमें ये अमाउंट देखिए वन लाख से कम है तो ये अमाउंट आपका टैक्सेबल नहीं होगा। Although long term capital gain arise हो रहा है, लेकिन टेन परसेंट कब लेगा अगर वो अमाउंट आपका आपका वन लाख से एक्सीड कर रहा है तो, तो जो एक्सीड पार्ट है उतना ही आपका वो टैक्सेबल होगा, क्योंकि ये चार हज़ार है तो उस पर वो टैक्स लगेगा ही नहीं, क्योंकि वो अमाउंट जो है वो वन लाख से एक्सीड कर ही नहीं रहा। कंफर्म हो गया। इसका पूछ आपको क्या आपने कोई पाँच ईयर का जो लॉस है वो उसको आपको कैरी फॉरवर्ड करना है या नहीं करना, तो हमारे केस में तो कोई लॉस है भी नहीं है, तो बस आपको सिंपली इसको क्या करना है, कंप्यूट सेट ऑफ, वो ऑटोमेटिक लेगा कंटिन्यू। आपको इसमें कुछ भी आपको टच नहीं करना, आपको बस इसको कंफर्म करना है, दैट्स इट. इसका पूछ रहा है कि क्या आपका जो करंट ईयर में कोई लॉस हो उसको आप फ्यूचर में सेटअप कर सकते हो, अगर है तो कर सकते हो, सिंपली इसको क्लिक करके आप कर सकते हो। इस केस में नहीं है तो यहाँ पर मैं सिर्फ कंप्यूट सेटअप कर, इसके बाद आपका क्या है शेड्यूल स्पेशल इनकम कोई अगर आपकी स्पेशल इनकम अराइज हो रही है जिस पे जो टैक्स रेट आपके लगते हैं आपके फिक्स रेट लगते हैं तो आप लिख सकते हो। इस केस में नहीं है तो यहाँ पर मैं कुछ भी नहीं करूँगा। वैसे देखो यार अगर आपको लग, आपको पता है देखिए यहाँ पर ये लगता है तो देखिए दो ही कंपोनेंट दिखा रहा है आपके, बाकी कुछ इशू नहीं कर रहा, देख सकते हो आप। तो सिंपली अब कंफर्म हो गई, बिकॉज शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों ही आपके जो वो स्पेशल इनकम होती है। फिर eighty D that is related to medical insurance अगर आपने लिया हुआ है तो आप लिख सकते हो। तो इसको आपको सिंपली एडिट करना है। एडिट करने के बाद आपसे फर्स्ट पूछ रहा है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर इसमें जो दो पार्ट में पूछता है, पहले वो आपका और आपकी फैमिली में। देखो आपकी फैमिली यहाँ पर जो है एक्सक्लूडिंग पेरेंट्स हैं। देखिए ऑब्वियसली वैसे देखिए पेरेंट्स भी देखिए फैमिली का पार्ट होता है, बट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के हिसाब से जो है यहाँ पर पेरेंट्स के लिए अलग से क्लेम है, ठीक है। तो फैमिली में मतलब क्या होगा, जैसे आप हो, आपके स्पाउस, आपके चिल्ड्रन, ये आपकी फैमिली होगी। पेरेंट्स के लिए यहाँ पर देखिए नीचे से अलग कॉलम दिया, वहाँ पर आप अलग से उसकी उनकी डिडक्शन ले सकते हो। पहले वो पूछ रहा है कि क्या आप या आपकी फैमिली में कोई सीनियर सिटीजन है, इस केस में नहीं है। उसके बाद वो अमाउंट लिखना है जितना आप हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम आप पे कर रहे हो। मान लीजिए ये अमाउंट पे है, बट मैक्सिमम अमाउंट इसमें कितनी मिलेगी, पच्चीस हज़ार की, तो देखिए पच्चीस हज़ार आपका आएगा। इसके बाद आपसे पूछ रहा है कि आप क्या पेरेंट्स की इंक्लूड कर रहे हो, तो सपोज मैंने किया येस कि हाँ मैं पेरेंट्स की भी यहाँ पर मैं क्लेम करना चाह रहा हूँ इंश्योरेंस। तो हेल्थ इंश्योरेंस मान लीजिए यहाँ पर अमाउंट डाला सपोज सिक्सटीन थाउजेंड सेवन नाइन्टी ये लिखा, तो यहाँ पर देखिए टोटल अमाउंट ऑफ डिडक्शन आपका आ गया twenty five thousand plus sixteen thousand seven ninety, that's it. तो एटी डी का यहाँ पर देखिए आराम से वो क्लेम हो गया। Just simply click on confirm, तो आपका देखिए यहाँ पर एटी डी भी ये कंफर्म हो चुका है। उसके बाद चैप्टर सिक्स ए में कोई भी जितनी फर्दर डिडक्शन है वो सब आप ले सकते हो। जैसे इस पर्सन के देखिए यहाँ पर एटी सी है, एटी डी है, ठीक है, वो तो अमाउंट आप लिख सकते हैं। तो एटी डी तो हो ही गया, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो अपना एटी सी में मान लीजिए कितना अमाउंट पूरा पूरा ही क्लेम कर लिया, तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आप लिख सकते हो। ऐड। उसके बाद क्या और कोई डिडक्शन है, जैसे मान लीजिए टी टी ए में है, ठीक है, वो सेविंग बैंक इंटरेस्ट की डिडक्शन भी देता है, तो वो भी हम लिख सकते हैं। यहाँ पर हम कुछ टैक्स पेयर भूल जाते हैं कि यहाँ पर हम ए टी टी की डिडक्शन देते हैं, तो यहाँ पर आपको वही अमाउंट लिखना है जो कि आपको बैंक से मिला था, ठीक है। तो मान लीजिए ये मिला था अमाउंट नाइन एट सेवन सिक्स, तो टेन थाउजेंड की डिडक्शन मिला थी यहाँ पर, तो एक्सीड नहीं कर रहे, पूरा का पूरा वो क्लेम हो जाएगा। फर्दर और कुछ नहीं है तो सिंपली आपको सेव करना है इसको। सेव करने के बाद कन्फर्म।
तो ये सब भी आपका कंफर्म हो चुका है। बस सिंपली आपको यहाँ पर वन में सारे कंपोनेंट आपको सेलेक्ट करने हैं और फिर आपको चेक करना है कि आपका फर्दर टैक्स जो लाइबिलिटी आपकी एडिशन बन रही है या नहीं बन रही। अगर बन रही है तो आपको पे करना है, नहीं बन रही तो हो सकता है आपका रिफंड हो तो आपको रिफंड मिल जाएगा। बाकी सब प्रोसेस सेम है आपको। यहाँ पर आपको आपको कंप्यूट टैक्सेबल इनकम आ जाएगी, टैक्स आपने जितना पे किया वो आ जाएगा आपका। उसके बाद आपको वेरिफिकेशन होना, that's it. So this is the all about that is ITR 2 form. Mainly आपको फोकस करना होता है that is related to capital gain की, Capital Gain की इंफॉर्मेशन आपको कैसे एड ऑन करनी होती है। All right, so I hope you have understood very well. Thank you.